आपको भारत के संविधान ने लोकतंत्र दिया, उस लोकतंत्र से आपको जो लाभ हुआ, आपको लोकतंत्र से और भारत के संविधान से जो लाभ मिला, उनकी सुरक्षा के लिए आप क्या कर रहे हैं? हमने संगठन की दीवारें तोड़ करके कि आओ सभी इकट्ठा होते हैं। BAMCEF संगठन बुद्धिजीवियों का संगठन है और वो बुद्धिजीवी तरीके से आंदोलन को चलाता है। समाज कह रहा था इकट्ठे हो, तुम लोग इकट्ठा नहीं होते, अगर इकट्ठा हो गए और फिर टूट गए उसका क्या फायदा है? कि मूल निवासी बहुजन समाज के संगठनों में एकता जरूरी क्यों है? कि भाई इकट्ठा होना जरूरी क्यों है? एकता अभियान कैसे सफल बनाएं? मंच पर विराजमान संगठनों के प्रतिनिधिगण और सभागार में उपस्थित साथियों, आज BAMCEF के 40वें राष्ट्रीय अधिवेशन के अवसर पर हम एक विषय यहाँ पर चर्चा कर रहे हैं, भारत का संविधान और लोकतंत्र के लाभार्थियों का कर्तव्य उद्घोष परिचर्चा से सामूहिक संकल्प की ओर। ये विषय हमने क्लस्टर कन्वेंशन में भी रखा और इस विषय की हमने ज़रूरत महसूस की कि ये विषय हमारे समाज के जो संगठन हैं उनके सामने लेकर के जाना चाहिए, क्योंकि हमारे कार्यकर्ताओं ने इसको चर्चा में लाया, विश्लेषण किया, मूल्यांकन किया, तो हमने ये महसूस किया कि ये जो विषय है हमारे समाज के जो प्रतिष्ठित आदमी हैं, नेता हैं, दूसरे संगठनों में जो काम करते हैं, जो कई बार हमारे साथ बैठना भी पसंद नहीं करते या किसी दूसरे संगठन के साथ बैठना पसंद नहीं करते, कि उनसे बातचीत की जाए, उनसे संवाद किया जाए और चर्चा करके उनके सामने ये विषय रखा कि जो भारत का संविधान है उससे आपको क्या-क्या लाभ हुआ, उससे लाभ हुआ ना आपको, उससे क्या-क्या अधिकार मिले। तो आपको भारत के संविधान से जो लाभ मिला, आपको भारत के संविधान ने लोकतंत्र दिया, उस लोकतंत्र से आपको जो लाभ हुआ, आपको लोकतंत्र से और भारत के संविधान से जो लाभ मिला, जो आपको बेनिफिट्स मिले, उनकी सुरक्षा के लिए आप क्या कर रहे हैं, ये सवाल उनके बीच में हमने रखना जरूरी समझा। और आज इस मंच के माध्यम से यही चीज हम उनके सामने रख रहे हैं, जो यहाँ प्रेजेंट है उनके सामने भी, जो नहीं आए उनके सामने भी, कि जो आप लोग और हम लोग जो काम कर रहे हैं, क्या हम सही दिशा में जा रहे हैं? अगर सही दिशा में नहीं जा रहे तो हमें क्या करना चाहिए? तो इसकी चर्चा करने के लिए ये कि सामूहिक संकल्प, हमने संगठन की दीवारें तोड़ करके कि आओ सभी इकट्ठा होते हैं। और ऐसा क्यों किया? हालांकि bamcef संगठन बुद्धिजीवियों का संगठन है और वो बुद्धिजीवी तरीके से आंदोलन को चलाता है, लेकिन यहाँ पर हमने समाज की बात मानी, क्योंकि समाज एक डिमांड कर रहा था। समाज कह रहा था इकट्ठे हो, तुम लोग इकट्ठा नहीं होते, क्योंकि उसे नहीं मालूम इकट्ठा होने की प्रक्रिया क्या होगी, हम कैसे इकट्ठा हो सकते हैं, क्या प्रक्रिया होगी। इकट्ठा हो गए तो लगातार इकट्ठा कैसे रहेंगे, अगर इकट्ठा हो गए और फिर टूट गए उसका क्या फायदा है। लगातार इकट्ठा चलने के लिए हमें क्या करना चाहिए, वो कौन-कौन से कार्यक्रम हैं, उन सब पर चर्चा करने के लिए माननीय दयाराम जी ने जो बताया, हमने 2021 में 28, 29, 30 अगस्त को नागपुर में 200 संगठनों को निमंत्रण भेजा और उसमें से 40 संगठन आए और 21 लोगों की हमने एक national coordination cooperation committee of Mool Nivasi Bahujan organisation निर्माण की। मतलब क्यों निर्माण की? क्योंकि हम सबको, उन सबको इकट्ठा करना चाहते हैं। हमने भी ये महसूस किया कि इसको जल्दी हासिल करना है और बड़ी संख्या में लोग, अगर समाज के लोग एक साथ आते हैं तो ये कारवां मंजिले मकसूद तक जल्दी पहुंच सकता है। इसलिए हमने दूसरे संगठनों के साथियों को आमंत्रित किया। अब साथियों सवाल ये है कि पहली बात तो ये है कि मूल निवासी बहुजन समाज के संगठनों में एकता जरूरी क्यों है, हमें चर्चा करने की जरूरत है। इस पर अध्यक्षीय टिप्पणी कल करेंगे। कुछ बिंदु आपके सामने रखना चाहता हूं और इन बिंदु पर आप भी नोट करिए जितने साथी हैं कि इकट्ठा कैसे हो सकते हैं, आपने लिख करके देना है, क्या प्रक्रिया हो सकती है। आप सभी और दूसरे संगठनों के साथी वो भी नोट करें कि भाई इकट्ठा होना जरूरी क्यों है। फिर क्या है, हमारी एकता में क्या-क्या बाधाएं हैं, क्या-क्या हमारे रास्ते में दिक्कत है, उन आ, मतलब एकता के लिए जरूरी क्या है, क्या-क्या जरूरी है और एकता कैसे करें, मतलब ये कैसे संभव होगी, क्योंकि और इसमें क्या सावधानी बरतें, क्या बचाव करें, ये चीजें और ये अभियान, एकता अभियान कैसे सफल बनाएं, इस एकता अभियान के लिए हमारे क्या प्रयास हो सकते हैं, इन सब पर आपको चर्चा करनी है। और ये आप लिख करके आप यहाँ स्टेज पर दे सकते हैं, कंट्रोल रूम पर दे सकते हैं। आपने लिखना है सभी ने कि हम कैसे इकट्ठा हो सकते हैं, दूसरे संगठनों को क्या इकट्ठा रखा जा सकता है, क्या उनके साथ चल सकते हैं और किस किस तरीके से चल सकते हैं। तो आपने भी ये चर्चा करनी है, क्योंकि हमने नागपुर में चार बिंदुओं पर चर्चा की। चार बिंदुओं पर क्या चर्चा की?
कि पहला संविधान और संविधानवाद, भारत के संविधान के मुद्दे पर उन संगठनों का भी किंतु परंतु नहीं था, सारे संगठन एक मुद्दे पर सहमत हो गए, एक बिंदु डिसाइड हुआ। दूसरा बिंदु फूले ambedkar विचारधारा, कि भाई फूले ambedkar विचारधारा है, उसको हम, हमारे जो महापुरुष हैं सभी महापुरुषों की विचारधारा मानते हैं और हमने एक नाम दे दिया फूले ambedkar विचारधारा। तो इसलिए चाहे उसमें पेरियार हो, चाहे ललई सिंह यादव हो, चाहे जगदेव प्रसाद कुशवाहा हो, जितने भी दीनबंधु सर छोटू राम हो, सबको हम इस विचारधारा के बिंदु एक बिंदु में केंद्रित करते हैं। इसलिए इस बिंदु पर भी सबकी सहमति हो गई कि भाई फुले ambedkar विचारधारा के आधार पर हम काम करेंगे। ती, तीसरा जो बिंदु था, हमारी पहचान क्या हो, तो हम मूल निवासी बहुजन समाज के जो लोग हैं या संगठन है उनकी पहचान क्या हो। तीसरा जो बिंदु, मूल निवासी पहचान। तो इस बिंदु पर कुछ लोगों का किंतु परंतु था, लेकिन उनकी सहमति बन गई। तो तीसरे मुद्दे पर सबने सहमति दी कि हम इस मुद्दे पर इकट्ठा हो सकते हैं। चौथा था लोकतांत्रिक प्रणाली, डेमोक्रेटिक प्रोसेस, लोकतांत्रिक पद्धति और संस्थागत नेतृत्व। एक ये चौथा बिंदु, क्योंकि हर आदमी अगर अपने आप को महिमा मंडित करेगा और अपने संगठन को कहेगा मैं ही हूं, कि हमने निर्णय लिया कि आप अलग-अलग संगठन चलाइए अपने अपने, लेकिन कुछ मुद्दों पर हमें इकट्ठा आना पड़ेगा और उसके लिए हमने national coordination cooperation committee of Mool Nivasi Bahujan organisation निर्माण की। उसके तहत उत्तराखंड में भी मीटिंग की, दिल्ली में भी मीटिंग की और हरियाणा में हमने 22 जिलों में पिछड़े वर्ग के लिए जो क्रीमी लेयर की सीमा थी, एनसीसी एमबीओ के तहत संगठनों को इकट्ठा करके 22 जिलों में ज्ञापन दिया, क्योंकि हरियाणा में जो ओबीसी के लिए क्रीमी लेयर है वो 6 लाख है, बाकी राज्यों में 8 लाख है, केंद्र में भी 8 लाख है, लेकिन हरियाणा सरकार ने उसको 6 लाख कर दिया और उसमें सारी इनकम भी शामिल कर दी पूरे परिवार की। अगर कोई पीएन भी है, स्वी-, स्वीपर भी है, स्वीपर तो लगता नहीं लेकिन पीएन भी है ओबीसी का साथी, तो क्या होगा, 50,000 भी सैलरी है तो 6 लाख हो जाएगी, वो क्रीमी लेयर में बाहर हो जाएगा। Creamy layer non creamy layer का जो मुद्दा है उसको लेकर के हमने ज्ञापन दिए एनसीसी एमबीओ के माध्यम से। तो इसलिए साथियों ये जो विषय है, मैं इसकी ज़्यादा मतलब कि अब इसके लिए हमें क्या करना है, इसके लिए आप लोगों को दूसरे संगठनों से तालमेल बनाना है।
आप लोगों को हमने बी एस फोर अभियान में भी ये टारगेट दिया था कि आपको दूसरे संगठनों के प्रतिनिधियों से तालमेल बैठाना, उनको बुलाना है, उनसे बातचीत करनी है, उनसे संदेश करना, उनसे संपर्क करना, उनसे संवाद करना है और संवाद को सुसंवाद में बदलना है। और उनको, उनके लिए हम एक ट्रेनिंग भी लगाएंगे। जितने ये संगठन होंगे उनके लिए हम नागपुर में एक ट्रेनिंग लगाएंगे चार पाँच दिन की, और हम उनको ये एहसास कराएं कि उनको बताओ आप लोग कि जो अपमानित समाज है, हमारा अपमानित समाज मान रहे हैं वो, और उसमें सम्मानित कैसे हो सकते हैं। सम्मानित तो हम इकट्ठा होकर ही हो सकते हैं, क्योंकि अगर जिसके पास ताकत होती है उसको लोग सैल्यूट करते हैं, जिसके पास ताकत नहीं होती उसको सैल्यूट नहीं करते। आपने गांव में देखा होगा जो बड़ा चौधरी होगा, बड़ा ताकतवर होगा, उसको सैल्यूट करते हैं, जो गरीब आदमी उसको सैल्यूट नहीं करते। तो इसलिए हमारी जो ताकत जो बिखरी हुई है टुकड़ों में, अगर हम इसको इकट्ठा कर ले तो हमारा भी वो लोग सम्मान करेंगे, और हम सम्मान पाने के लिए ही संघर्ष कर रहे हैं। हमारा जो ये कुछ साथी ये भी सवाल करेंगे, क्योंकि कई साथियों का सवाल होता है, मान्यवर दयाराम जी एनसीसी एमबीओ के सदस्य हैं, अब वो पार्टी में भी हैं और कल भी एनसीसी एमबीओ में एक विधायक जी बोलने वाले हैं। तो हमने ये बात मतलब पार्टी के लोगों को भी क्यों बुला रहे हैं, क्योंकि ये स्टेज हमारी है और इस स्टेज पर हम अब विचार जानना चाहते हैं, हम समाज को इकट्ठा करना चाहते हैं। तो इसका मतलब हम किसी पार्टी विशेष के गुलाम नहीं हैं, हम उन पार्टियों को भी मजबूर करना चाहते हैं कि जो हमारी विचारधारा इसके मुताबिक काम करो, इस विचारधारा के आधार पर चलो। तो इसलिए वो दूसरी पार्टियों के लोग भी, उनको भी हम ये, ये जो अभियान है, इस अभियान से जोड़ना चाहते हैं, जो एनसीसी एमबीओ का अभियान है और बी एस फोर का अभियान है, क्योंकि बी एस फोर भारतीय संविधान सम्मान सुरक्षा संवर्धन राष्ट्रव्यापी महाजन जागरण अभियान, इसको लेकर के गए तो बहुत सारे संगठनों को बहुत अच्छा पसंद आया ये। तो इसलिए उनसे हमने सवाल भी किया कि सोचिए आप अलग-अलग रहकर क्या कर सकते हैं। बहुत सारे लोगों के दिमाग में क्या है, मैं राष्ट्रीय अध्यक्ष, मैं एक गली में रहता हूं, मुझे दस लोग भी पसंद ना करते हैं और मैं अगर राष्ट्रीय अध्यक्ष बन जाऊं तो क्या लक्ष्य हासिल होगा? हमें देखना चाहिए हमारे संगठन जो भी हैं उनका लक्ष्य उद्देश्य क्या है, उनकी आइडियोलॉजी क्या है, उनके प्रोग्राम क्या हैं, उनमें अकाउंटेबिलिटी है या नहीं है, उनमें डिसिप्लिन है या नहीं है। और ये उनमें नहीं साथियों, ये हमें अपने अंदर भी देखना पड़ेगा। हमारा चरित्र और आचरण भी, हमारे भी हमें ऐसी भाषा इस्तेमाल करनी पड़ेगी कि हमारे टूटने के कारण क्या हैं। कार्यशैली को लेकर के हम टूट जाते हैं, जातिवाद के नाम पर टूट जाते हैं और भाषावाद के नाम पर टूट जाते हैं, व्यक्तिवाद के नाम पर टूट जाते हैं, विचारधारा की अस्पष्टता के कारण टूट जाते हैं, अनुभव की कमी होती है उसके कारण टूट जाते हैं, धैर्यता की कमी होती है उसके कारण भी टूट जाते हैं, पद की जो लालसा उसके कारण भी टूट जाते हैं।
और हमारी खुद की पहचान के बारे में भी कई बार टूट जाते हैं। जो नियंत्रण है, पद प्रतिष्ठा, सम्मान और प्रेम प्यार, ईगो, इनके कारण भी हम लोग टूटते हैं। और ये मैं ये चाहूँगा हमारे संगठन के वरिष्ठ साथियों को भी ध्यान देना चाहिए। हमें भी मतलब इतना आवेश है हमारे अंदर, इतना गुस्सा है कि हम कार्यकर्ता को कार्यकर्ता नहीं समझते। एक कार्यकर्ता काम करता है और कई बार कार्यकर्ता की बेइज्जती की जाती है वरिष्ठ साथियों द्वारा। इसको हमें ऐसी भाषा, ऐसे विचार, ऐसी शैली अपनानी पड़ेगी कि जो संगठन को आगे ले जाए। वरिष्ठता का मतलब यही है, जो आपके जूनियर हैं उनको मालूम नहीं है कोई बात, वो प्रेम प्यार से आपसे पूछते हैं, लेकिन आप जूता लेकर के उन पे चढ़ जाते हो, उसको मालूम नहीं है। एक आदमी आज संगठन में आया, एक आदमी तीस साल पहले संगठन में है, तो उसको वो ए आ सीखने लगा, के ख ग सीखने लगा है। एक आदमी पीएचडी स्कॉलर है, पीएचडी स्कॉलर और जो आज वर्णमाला सीख रहा है उसका मुकाबला नहीं हो सकता। इसलिए हमारे कार्यकर्ता जो वरिष्ठ साथियों से भी मैं निवेदन करूंगा कि वो संगठन के हित में भाषा शैली, शब्दों का प्रयोग, ये भी हमें डिसाइड करना पड़ेगा। ये भी टूटने के कारण है, क्योंकि जब हमें बोलते हैं तो लोग उसका विरोध में खड़े हो जाते हैं। अब कोई साथी सहन कर लेता, कई आदमी उससे टूट करके बैठ जाते हैं, मुझे ऐसा बोला इस आदमी ने, मैं क्यों काम करूं इसके साथ, मुझे क्या करना है, मेरा मान सम्मान नहीं है। हम अपने मान सम्मान के लिए काम नहीं कर रहे, हालांकि हम समाज के मान सम्मान के लिए काम कर रहे हैं। तो साथियों, हमें समाज के मान सम्मान के लिए जब बाबा साहब कह रहे हैं अपनी जान की बाजी लगा दो, क्या हम इस जान की बाजी लगाने के लिए तैयार हैं? तो इस जान की बाजी के लिए तैयार हैं तो हमें अपने साथियों पर विश्वास होना चाहिए, उनके ऊपर काबिलियत के ऊपर विश्वास होना चाहिए, उनके साथ लेकर के आगे बढ़ना चाहिए। तो साथियों, आज मैं, क्योंकि इस पर कल कुछ बातें रखेंगे, मैं कुछ बातें साथियों की आई उनके बाद आ, आ, इसका मतलब कि समापन करूंगा, क्योंकि अभी हमारे साहिल खान जी ने एक बात रखी, उन्होंने मीट की दुकानों की बात रखी। उन्होंने रखा कि खुले में मीट की दुकानों को लेकर मध्य प्रदेश में भी एक सर्कुलर जारी हुआ कि खुले में मीट की दुकानें नहीं लगेंगी। खुले में मीट की दुकान कौन लगाता है? शेड्यूल कास्ट के लोग लगाते हैं, गरीब मुसलमान लगाता है। और बड़े-बड़े होटलों में मीट की दुकान कौन लगाता है? बड़े-बड़े पूंजीपति लोग लगाते हैं। तो वो आपका रोजगार खत्म करना चाहते हैं, मीट का मसला नहीं है। पीछे हरियाणा में क्या किया, सुअर, हमारे लोग सुअर पालते हैं, हमारी जातियां कुछ सुअर पालती हैं। उन्होंने गाय के नाम पर एक अभियान चलाया कि किसी के घर में सूखी रोटी बची है, बासी रोटी बची है, कल की बची है, आटा बचा है, उसमें डालो। क्यों? क्योंकि वो इकट्ठा करके ले जाते हैं। और जो हमारे लोग सुअर पालते थे, बेचते थे, वो उनका सुअर पालन बंद हो गया। और ये मेरे साथी रामदास सोदा जी, उन्होंने बताया कि ये ऐसा क्यों किया गया है। आरएसएस द्वारा प्लानिंग के तहत गाय के नाम पर जो हमारे लोग सुअर पालते थे, सुअर घूमते रहते थे, उनका सुअर पालन बंद हो गया, उनकी इनकम बंद हो गई, उस पर अटैक है। तो इस तरीके से आपके ऊपर अटैक चल रहा है। अभी मुझे 10 दिन पहले एक आईबी के आदमी का फोन आया, वो बोल रहा कि शेड्यूल कास्ट में एबी में कौन कौन सी कैटेगरियां, भाई मैंने कहा कि आप देख लीजिए भाई। फिर उसने पूछा कि चमारों में सब कास्ट में कौन कौन सी जाति डिमांड कर रही है गोतर के नाम पर, भाई जे इन लोगों ने ज़्यादा खा लिया हमें पूरा नहीं मिला, मतलब एबी के नाम पर तोड़ रहे हैं, आगे फिर जाति में भी तोड़ रहे हैं गोतर के नाम पर। उनकी प्लान यहाँ तक चल रही है। इस प्लान का अगर मुकाबला करना है तो क्या हमें इकट्ठा नहीं होना चाहिए? अगर इकट्ठा होना है तो क्या तौर तरीके हो सकते हैं, वो तौर तरीके कैसे इस्तेमाल करें, उनको कैसे जन जन तक पहुंचाएं और कौन सी भाषा इस्तेमाल करें कि हमसे मिलने वाला साथी प्रेम प्यार से बोले, उस भाषा को समझे, हमारे साथ मित्रता का व्यवहार करे, शालीनता का व्यवहार करे, हम भी शालीनता सभ्यता का व्यवहार करें और ये आंदोलन हम ज़्यादा लोगों तक पहुंचा सकें। इसके ऊपर जितने डेलीगेट साथी हैं सबको चिंतन मनन करना है और अपने विचार लिख करके जो लिख सकते हैं कम से कम, मैं उनसे ये ज़रूर आग्रह करता हूं कि आप लिख करके मुझे दें या स्टेज पर दे दें या कंट्रोल रूम पर या मुझे दे दें। उसका हम एक देखेंगे उसमें कौन कौन सी चीज़ें हैं। जैसे चार बिंदु हमने डिसाइड किए इकट्ठा होने के, और क्या बिंदु हो सकते हैं, उन बिंदुओं पर हम चर्चा करेंगे। और अगर वो लगते हैं कि ये बिंदु भी जायज़ हैं, ये तौर तरीके भी ठीक है, इनको भी शामिल करना चाहिए, तो उस तरह की रणनीति बना करके हम इस दिशा में आगे बढ़ने का प्रयास करेंगे। आपसे इस आह्वान के साथ आपके ज़िले में, आपके ब्लॉक में, आपके राज्य में, आपके तहसील में जो भी दूसरे संगठनों के S C S T O B C के संगठन हैं, भले ही वो व्यक्तिवादी संगठन है, उनसे बात करिए, उनको बुलाइए, धीरे धीरे कुछ ऐसे कार्यक्रम बनाइए, संवाद और सुसंवाद होगा तो निश्चित तौर पर हम इकट्ठा होंगे। इसी के साथ आपसे रजा चाहता हूँ। जय भीम, जय मूल निवासी, जय संविधान। आप सभी साथी मुझे ये लिख करके देने का कष्ट करेंगे। धन्यवाद।
MNT News Network को सब्सक्राइब करें, लाइक और फॉलो करना ना भूलें। साथ ही बेल आइकॉन दबाकर जनजागृति की मुहिम में जुड़े रहें।